दोस्तों, अनवांटेड हेयर कोई भी लड़की को अच्छी नहीं लगती है, क्योंकि ये देखने में भी इतने खूबसूरत नहीं लगते हैं। अगर आपके स्किन क्लीन है, यानी कि आपके फेस के ऊपर कोई हेयर नहीं है, ये आपके लिए भी बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि देखने में भी नेचुरली ये ठीक लगती है। अगर फेस पे बहुत ज़्यादा बाल होते हैं तो ये हमारे लिए बहुत प्रॉब्लमेटिक होते हैं। तो ये जो पैक है इसकी हेल्प से आप अपने अनवांटेड हेयर को दूर कर सकते हैं, मगर इसे आपको ज़रूर वीकली एक बार इस्तेमाल करना है। जिनको बहुत ज़्यादा हेयर ग्रोथ के इश्यूज़ है वो वीक में इसे दो बार यूज़ कर सकते हैं, और जो जिनके हेयर ग्रोथ के प्रॉब्लम थोड़े कम है तो ये इसे हफ्ते में एक बार इस्तेमाल ज़रूर करिए, तो आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। एक महीने के अंदर ही आप देखेंगे आपकी जो हेयर ग्रोथ है वो बहुत स्लो हो रहे हैं और आपकी जो हेयर है ना वो नेचुरली और नहीं ग्रोथ हो रहे हैं और नहीं दिख रहे हैं। तो इस DIY के हेल्प से मैं जो मेरे फेस पे जो अनवांटेड हेयर है उसे रिमूव करती हूँ। बहुत सारे लोगों को ना हार्मोनल डिसबैलेंस के कारण भी ये समस्या होते हैं, मगर अगर आप अपने स्किन की केयर करते हैं ना तो ये बहुत ही जल्दी स्लो डाउन होते हैं। तो उसके साथ साथ आपको अपने जो डाइटिशियन है या फिर कोई डॉक्टर आप दिखाते हैं तो उनको आप ज़रूर दिखाइए, क्योंकि कभी-कभी हार्मोनल इम्बैलेंस के कारण या फिर जिनके जेनेटिक कारण होते हैं उनके लिए भी Facial Hair बहुत ही एक नॉर्मल प्रॉब्लम है। तो चलिए किस तरह से ये DIY pack बन के रेडी होते हैं मैं आपको दिखाती हूँ। वैसे भी ऑल ओवर फेस पे जब छोटे-छोटे हेयर होते हैं ना, उसके कारण भी हमारे स्किन जो है बहुत ही ज़्यादा डल दिखने लगते हैं। तो अगर हम इसके इस तरह से केयर करते हैं तो छोटे-छोटे हेयर के अंदर जो डर्ट है ना वो भी दूर हो जाते हैं। तो इसके लिए पहले जो Ingredients मैं इस्तेमाल करती हूँ वो है Rice Flour. तो चावल के आटा में वैसे भी स्किन ब्राइटनिंग के बहुत अच्छे प्रॉपर्टीज़ होते हैं। उसके साथ साथ ये बहुत अच्छे से आपके फेस जो है उसको स्क्रब करते हैं और नेचुरल ब्राइटनेस के लिए चावल के आटा बहुत ही अच्छे हैं for glowing and beautiful skin. And skin को टाइट करने के लिए मैं हमेशा इस्तेमाल करती हूँ Rose Water, जो कि आपको मार्केट में किसी भी कंपनी के आपको मिल जाएगा। तो मैं इसमें टू स्पून इस्तेमाल कर रही हूँ Rose Water और वन स्पून Honey. Honey में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ तो होते ही है, मगर हेयर ग्रोथ में आप अगर Honey इस्तेमाल करते हैं ना तो ये Honey थोड़े से ज़्यादा स्टिकी होते हैं। तो पैक के साथ मिला के जब आप अप्लाई करते हैं तो ये स्टिकीनेस के कारण ये जब आप रब करते हैं मतलब Facial Hair के ऊपर, तब बहुत इजीली ना ये आपके स्किन से अलग होके निकल बाहर होते हैं।
तो मैं ऑल ओवर फेस पे ही लगाती हूँ और जहाँ ज़्यादा है मेरे Facial Hair वहाँ पे मैं थिक करके लगाती हूँ, ताकि जब मैं इसे रिमूव करूँ तब बहुत अच्छे से ये रिमूव हो जाए। तो इस तरह से ऑल ओवर फेस पे मैं अप्लाई कर रही हूँ ये पैक। तो ये पैक जब आप बनाएंगे ना, तो जिस दिन आप बनाएंगे उस दिन ही आपको ये पैक लगाना है। इसे आप स्टोर करके नहीं रख सकते, क्योंकि DIY जितना आप कम स्टोर करेंगे वो आपके स्किन के हेल्थ के लिए ही अच्छा है, क्योंकि हम इसमें कोई प्रिजर्वेटिव नहीं इस्तेमाल करते हैं। तो इसीलिए जब आप इसे बनाते हैं तभी आप अगर इस्तेमाल करते हैं तो ये आपके लिए भी अच्छा है। और इसमें जो जो Ingredients बने हुए हैं ये नेचुरली ना फेस वाइटनिंग के भी काम करते हैं। जिसके स्किन माने कि थोड़े से डल है वो भी अगर इस पैक को लगाते हैं तो अनवांटेड हेयर तो आपको ये रिमूव करके देते ही है, उसके साथ साथ आपके स्किन में ना एक नेचुरल से ग्लो भी आपको देखने में मिलेगा। आप इसे एक महीना एटलीस्ट ट्राई करके देखिए। और ये अभी पूरे के पूरे फेस पे मेरे सूख गए हैं, तो मैं इस तरह से रब करके इसे निकालूंगी, वाइप नहीं करूंगी वाटर से, क्योंकि इस तरह से रब करने से जो हेयर ग्रोथ है ना वो स्लो होते हैं और जो थिन हेयर होते हैं वो इस तरह से रब करने से ही एकदम से निकल हो जाते हैं पैक के साथ साथ। और ऑल ओवर फेस पे जब इस तरह से हल्के, आप हल्के हाथों से ही रब करना, ज़्यादा आपको ज़ोर लगा के रब करने की ज़रूरत नहीं है। तो रब करने के बाद फेस पे बहुत छोटे छोटे दाने रह जाते हैं, तब आप वाटर से पूरे फेस को क्लीन कर लेना। मैं तो वाटर से पूरे फेस को क्लीन कर लेती हूँ, नॉर्मल वाटर से ही करती हूँ। तो इस तरह से क्लीन कर लिया है, आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा ब्राइट स्किन मेरी अभी लग रही है। तो अभी मैं फेस ड्राई कर लूँगी टावल की हेल्प से। तो टावल की हेल्प से ड्राई करने के बाद स्किन अभी देख सकते हैं बहुत ज़्यादा फ्रेश आपको दिख रही है। तो अभी मैं यूज़ कर रही हूँ एलोवेरा जेल। तो एलोवेरा जेल इसलिए लगा रही हूँ, स्किन को हाइड्रेशन के साथ साथ एक मॉइस्चर एंड प्रोटेक्शन भी एलोवेरा देते हैं, तो इसीलिए ऑल ओवर फेस पे अप्लाई करके 10 मिनट के लिए छोड़ दूँगी। एंड उसके बाद आप देख सकते हैं मेरे स्किन। अगर आप भी Unwanted Hair remove करना चाहते हैं तो हफ्ते में एक बार एटलीस्ट ये पैक ट्राई करके देखिए। तो फिर मिलती हूँ दूसरी वीडियो पे, तब तक के लिए नमस्ते।